ये भावना जो है मोदी जी की है कि सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास। देखो, जो सबका साथ सबका विकास चाहेगा वही जीतेगा। मुसलमान का हक बनता है बिहार का मुख्यमंत्री बनने का।
नमस्कार, आप देख रहे हैं saugandh tv और बात करेंगे आज जिस तरह से 2024 लोकसभा चुनाव से पहले पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव होने हैं, उनमें सबसे बड़े राज्य हैं राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना। बात आज मध्य प्रदेश के चुनाव की करेंगे और चुनाव में किस तरह से बीजेपी क्या बैकफुट पर जा रही है, जिस तरह से केंद्रीय मंत्रियों को भी चुनावी मैदान में उतार दिया है, और ज़्यादा चर्चा करेंगे हम जनता के साथ कि वो क्या सोचती है मध्य प्रदेश चुनाव को लेकर।
मध्य प्रदेश चुनावों का मामला ऐसा है, वो जन पार्टी की रणनीति होती है। वो रणनीति में MP जो आज के केंद्रीय मंत्री हैं या MP हैं तो उनको लड़ाए, या जो एमएलए हैं वो इलेक्शन लड़ चुके हैं उन्हें लड़ाए, या वर्तमान में या नए लड़कों को या नए जो आदमी को लेके आए। ये पॉलिसी होती है, हर उसकी पार्टी की पॉलिसी है, अपनी पॉलिसी के अनुसार ही पार्टी जो है का अपना पत्ता खोलती है और चलती भी है और चलना भी चाहिए। जहाँ तक ए, मैं समझता हूँ मध्य प्रदेश में ये भावना जो है मोदी जी की है कि सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास, और उन्हीं पद चिन्हों पर जो Shiv Raj जी हैं वहाँ के, Shiv Raj चौहान जी, वो भी उसी सिद्धांत पर चल रहे हैं। जो उन्होंने कई योजनाएं निकाली हैं, कन्या योजना निकाली है, कन्या धन योजना निकाली है, और भी जितना भी है उन्होंने प्रति
हम्म। अच्छा, आपने बात करी और जिस तरह से कहीं ना कहीं Shiv Raj की बौखलाहट नजर आ रही है, एंटी कैंबेंसी, जिस तरह से अगर 2018 की विधानसभा करें तो सत्ता से बाहर हो गई थी, लेकिन गठजोड़ कर फिर से सत्ता में आ गए।
जी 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 जी
लेकिन क्या अब एंटी कैंबेंसी ज़्यादा हो चुकी है, जिस तरह से वो लगातार आप इमोशनल होते हुए दिख रहे हैं, लगातार बहनों को कह रहे हैं, महिलाओं से आग्रह कर रहे हैं कि क्या आपको ऐसा भाई कहीं मिलेगा, कभी मिलेगा, इस तरह की लगातार उनकी खबरें आ रही हैं और लगातार उनके बयानबाजी आ रही है, क्या वो घबरा गए हैं?
नहीं, देखो ऐसा है, बिल्कुल भी वो नहीं घबराए हुए, उन्होंने सम्मान दे रहे हैं वो, जै उन्हें अपने काम पर विश्वास है। एंटी इनकम्बेंसी नहीं मुझे लगता है, क्योंकि मैंने वहाँ समाज के सभी लोगों को देखा, जब वो डायरेक्ट सभा चल रही थी मोदी जी की, तो वहाँ पर सभी थे, हिंदू मुसलमान सब, और सभी ये कह रहे थे कि मामा ने जो काम अच्छा किया है, हम जो है का मामा को पुनः जिताएंगे और मामा ही हमारे जो है का पुनः मुख्यमंत्री बनेंगे, क्योंकि उन्होंने सब सारी जनता का सबका सबकी तरफ काम किया है और सबका साथ चाहते हैं वो।
आपने मामा जी की बात करी है, मामा जी को अगर देखा जाए तो आधिकारिक रूप से सीएम फेस नहीं बनाया है, आखिर डर क्या है?
जी जी हाँ।
जिस तरह से सिंधिया भी हैं, सीएम चेहरा अगर देखें तो मामा भी हैं, सिंधिया जी भी हैं और बड़े नेता नेता हैं, क्या वजह है कि सीएम चेहरा नहीं ला रहे इस बार?
जी जी। इसलिए नहीं ला रहे, वो भी मैंने आपको बताया ना, उनकी एक रणनीति है। तो आपने देखा होगा कि भाजपा रणनीति पर काम करती है और अचानक ही ऐसे निर्णय लेती है जो किसी को कानों कान तक पता तक नहीं चलता है।
जिस तरह से कैलाश विजयवर्गीय को कहा कि मेरी कोई इच्छा नहीं थी और मुझे कुछ मालूम नहीं था, लेकिन चुनाव में लड़ा दिया है।
हाँ जी।
बताइए वो कैसे चुनावी मैदान में जाएंगे कि जिनकी इच्छा ही नहीं है लड़ने की, वो अपने आप को कह रहे हैं हम बड़े नेता हो गए हैं, अब दोबारा से मैदान में भेज दिए हैं।
देखो वही तो रणनीति है। आपने यूपी में देखा होगा कि कोई भी मुख्यमंत्री घोषित नहीं किया था और ये भी नहीं पता था लास्ट तक कि कौन मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश में बनेगा। ये तो अचानक ही नाम अचानक ही नाम आया और योगी आदित्यनाथ जी को उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बना दिया। और इसी प्रकार जैसे नाम चल रहा था दूसरे इनका जो आजकल ये सिन्हा जी हैं, सिन्हा जी का नाम चल रहा था, पर किसी को भनक तक नहीं पड़ी कि योगी योगी आदित्यनाथ जी को मुख्यमंत्री बनाया जाएगा।
हम्म।
तो ये पार्टी की रणनीति है।
लेकिन जब दोबारा चुनाव हुए यूपी में तो योगी जी को फेस बना दिया था, लेकिन शिवराज सिंह को क्यों नहीं बना रहे हैं इस बार?
हाँ, दोबारा बनाया। देखो ऐसा है, हो सकता है पार्टी अच्छे उनसे भी और अच्छा कोई नज़र में हो पार्टी की में, या नहीं, और रणनीति है ना, अपनी रणनीति को नहीं खोल सकते।
तो नजर में है तो उसको सामने लाया जाए ना।
हो सकता है कि इन्हें पुनः बना में और या कोई और भी हाई कमान की नज़र में कोई और अच्छा बेहतर काम करने वाला हो, तो इस पर डिपेंड करता है। रणनीति है ये, ये भाजपा की रणनीति है। वैसे मैंने देखा है कि मुझे देखो, जो सबका साथ सबका विकास चाहेगा वही जीतेगा। जैसे कि आपने देखा होगा अभी आरक्षण का मामला जो बिहार में कर दिया है, तो कई जाति जातीय जनगणना, मैं तो ये कहता हूँ कि लालू जी से, आरजेडी से या नीतीश जी से कि तुम दो फीसदी हो और वो चौदह फीसदी हैं यादव वहाँ वहाँ पर, जबकि वहाँ सबसे ज़्यादा मुसलमान हैं, तो मुसलमान को क्यों नहीं मुख्यमंत्री बनाया जा रहा?
जाति जनगणना।
जबकि हक जो बनता है नियम के अनुसार मुसलमान का हक बनता है बिहार का मुख्यमंत्री बनने का, सबसे ज़्यादा दावेदार वही हैं। तो अब मुख्यमंत्री पद के लिए लालू जी हैं, मुसलमान को तो बनाना नहीं चाहते पर उनसे वोट लेना चाहते हैं। तो ये इनकी जो दोहरी रणनीति है ना, पूरे भारत की जनता इनको अच्छी तरह समझ गई है जो विपक्ष में है, तो इनके मुझे नहीं लगता बहकावे में आएगी।
अच्छा, एक आप जिस तरह से कह रहे हैं कि मामा जी दोबारा आएंगे, आपने उज्जैन की घटना के बारे में सुना होगा, उससे पहले पेशाब कांड की सुना होगा, ऐसे कई कांड हुए हैं उज्जैन में।
जी जी। जी जी जी। जी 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 जी।
कहीं ना कहीं महिला सुरक्षा को लेकर काफ़ी आदिवासियों को लेकर कहीं ना कहीं ये राजनीति में जब अब चुनावी मैदान में जाएंगे इसका कुछ असर दिखेगा?
देखो ऐसा है, असर इसलिए अपराधी जो होता है वो तो किसी भी स्टेट में कहीं पर भी अपराधी अपराध कर सकता है। हाँ, वहाँ गलती होती है सरकार की, अपराधी के खिलाफ एक्शन नहीं होना, ये सरकार की सबसे बड़ी कमी मानी जाती है और जनता उस बात पर नाराज़ हो जाती है कि आपने अपराधी को दंड क्यों नहीं दिया। और मामा जी ने जो पेशाब कांड भी किया था उसे दंड दिया, उस पर जो है यूपी वो।
कठोर से कठोर उसका घर भी गिरा दिया और एफआईआर भी दर्ज की।
अच्छा, बुलडोजर की बात करें, देखिए योगी बाबा ने बुलडोजर की कार्रवाई शुरू की थी, मामा जी ने उसको अपनाया।
जी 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 जी।
बुलडोजर कार्रवाई को सही समझते हैं?
देखो, अगर न्याय, देखो आपको पता है कि हमारे न्यायालय की धीमी गति बहुत है। हमारा जो सिस्टम चल रहा है जो इस देश का, वो 1860 के कानून से चल रहा है। जो ब्रिटेन की जो सरकार थी उस समय अंग्रेज़ों की, वो आईपीसी और ये सीआरपीसी वो सब 1860 और इकसठ का चल रहा है।
हाँ।
और लोगों को मैंने अपने गांव में देखा है 302 के केस में 30-30 साल से 35-35 साल हो गई, जब मैं एक छोटा सा बच्चा ही था तो उस समय मर्डर हो गया था, लठ बज गया था, वो खेत वेत के मेड़े वो चलता रहता है, परंतु आज तक भी उनको न्याय नहीं मिला और वो अपनी ही मृत्यु जो जिन्होंने किया था अपनी मृत्यु वो मरे, परंतु कानून ने दंडित नहीं किया।
आप आप बुलडोजर कार्रवाई को सही समझ रहे हैं एक तरह।
हाँ, मैं सही है इसलिए मानता हूँ।
इस पर एक उज्जैन के जो मुख्य आरोपी थे, क्या नाम है, भरत सोनी, उनके पिता ने कहा है कि उनको गिरफ्तार क्यों सीधा मार देते।
जी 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 जी।
एक और चीज़ कहा था कि उन्होंने कि बुलडोजर ना चलाया जाए मेरे मकान पर। कहीं ना कहीं देखो अपराधी कोई भी निकल सकता है, पांच उंगली बराबर नहीं हो सकते, लेकिन अगर उस अपराधी के चक्कर में पूरे परिवार को उस चीज़ से निकलना पड़े तो फिर क्या फ़ायदा।
हम्म।
घर में देखो सभी रहते हैं।
ना हाँ, इसमें यह है जब उसके पिताजी ये मान गए कि जो है मेरे लड़का को दंड दिया जाए, देखो फांसी पर तो नहीं, दोषी हैं तो तो अब ये कानून है ना, का, ऐसा सिस्टम करना चाहिए।
उन्होंने कहा अगर दोषी हैं तो।
वैसे सरकार मुझे उम्मीद है ला रही है कि तीन साल में ही फैसला करना पड़ेगा। अब जजों को वो नहीं है कि तीस तीस साल तक लटकाए रखेंगे और सालों साल तारीख पे तारीख पड़ेंगी, वो नहीं होना चाहिए। मेन बात क्या है कि हमारी जो अदालत का ढर्रा है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, वो न्याय लोगों को नहीं दे पाए, तब ये मजबूरी में योगी जी ने ये एक्शन लिया और लोगों को या जनता को न्याय मिलेगा जल्दी से जल्दी, तो बुलडोजर की कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। बुलडोजर की ज़रूरत तो जब पड़ी जब लोगों को कोई न्याय से उम्मीद हट गई, जब न्यायालय ने अपने हाथ खड़े कर दिए। आपने देखा होगा कि नौ उच्च न्यायालय के नौ न्यायाधीशों ने उत्तर प्रदेश में जो हत्या, ये जो उसका हुआ था, अभी आपने देखा सुना होगा, उस नौ नौ न्यायाधीश थे, उन्होंने सुनवाई करने से जो है मना कर दिया था। तो बताओ अब जब न्यायाधीश ही न्याय देने से विलंब कर देता है, मना कर देता है, तो क्या फिर सरकार मूक दर्शक तो बनी नहीं रह सकती है? तो उसे तो एक्शन लेना पड़ेगा ना, क्योंकि जनता ने उन्हें चुना इसी बात के लिए, कानून व्यवस्था के लिए लोगों को न्याय मिले, इसलिए तो जनता वोट देती है। अगर गुंडागर्दी, बदमाशी, छीना झपटी, मक्कारी, चोरी इतनी अधिक बढ़ जाएंगी या लोगों को न्याय नहीं मिलेगा तो जनता का विश्वास सरकार से ख़त्म हो जाएगा, वो फिर दूसरे को जो क्या चयन करेंगे। तो न्याय का शासन स्थापित करने के लिए योगी जी ने जो है बुलडोजर की जो है कार्रवाई शुरू की और उसका अनुसरण भी जो है का मामा भी कर रहे हैं, परंतु मैं ये देख रहा हूँ कि अगर परिस्थितियाँ बस वो देखना चाहिए कि उनके पिताजी कह रहे हैं कि आप जल्दी से जल्दी इन्हें जो भी है अगर अपराध किया है तो इन्हें दंडित किया जाए और मेरे घर पर बुलडोजर की कार्रवाई ना की जाए, तो इसमें कोई गलत भी नहीं कह रहे हैं। अगर ए, सरकार जल्दी से जल्दी न्यायालय की स्पेशल न्यायालय की वो हाँ वो स्थापना करे और उसे दंडित करने का प्रावधान करे।
पोस्को एक्ट के तहत। क्या लगता है मध्य प्रदेश में मान लीजिए बीजेपी की सरकार आ गई सत्ता में वापसी, क्या सिंधिया को मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है?
जी जी। ये ना मोस्टली नहीं मे, मेरी
आपकी क्या राय है कि, कि सिंधिया जिस तरह से उनका महाराज जी वहाँ पर है, क्या Shiv Raj की जगह उनको ले जाना चाहिए मुख्यमंत्री?
नहीं मा देखो मैं आपको बताऊं, ऐसा तो पार्टी का मामला है, पर मैंने देखा ना बीजेपी जो है अपने जो मुख्य आदमी होता है ना जन्मजात, उसी को बनाती है। कई बार मैंने देखा बीजेपी का देखा, हरियाणा में खट्टर था, परंतु बनाया उसी है जो उनकी विचारधारा से, जो भाजपा की विचारधारा से था, जन्मजात था, तो उसी पे जो है उन्होंने बनाया था। हालांकि असम में मुख्यमंत्री वो बना दिए, कांग्रेस के थे, उनको भी मुख्यमंत्री बना दिया है। ऐसा लगता नहीं है कि मामा को ही मुझे ज़्यादा उम्मीद लग रही है कि मामा को ये पुनः बनाएंगे।
कितने राज्यों में 2024 से पहले बीजेपी अपनी सत्ता वापसी कर सकती है?
देखो मैं आपको बताऊं, रियली आज मैं इसके आपके उस पर हूँ, आपके चैनल पर, मैं इस बात को कह रहा हूँ कि तीन राज्य तो पक्के हैं, ये मध्य प्रदेश और आपका ये राजस्थान और एक दूसरा है यहाँ पर छत्तीसगढ़, इन तीनों में जो है बीजेपी की सरकार आएगी।
कौन कौन से? छत्तीस छत्तीसगढ़, तेलंगाना।
और चौथे में कह नहीं सकते कि क्या है, अगर एंटी इनकम्बेंसी हुई तो वहाँ भी या बीजेपी आएगी या जो है का जो वर्तमान मुख्यमंत्री उनमें से कोई भी आ सकता है,
चलिए देखिए, इन्होंने कहा है कि तीन राज्यों में बीजेपी सरकार में आ सकती है, राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़।
पक्का है।
रमन सिंह। अब देखना ये होगा कि चुनाव में जब मतदान हो जाएगा, रिजल्ट आएंगे, क्या रिजल्ट होता है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। बाकी तमाम ऐसी खबरें देखने के लिए बने रहें saugandh tv के साथ। कैमरामैन सचिन के साथ सुहेल।
आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।